हेलो स्टूडेंट्स, आज हम लोग बात करेंगे linear search की। तो देखिए, सॉर्टिंग तो ऑलरेडी हम लोग पढ़ चुके हैं, उसमें bubble sort algorithm भी हम लोगों ने डिस्कस किया था लास्ट लेक्चर में। आज हम लोग बात करते हैं सर्चिंग की। सर्चिंग में देखिए क्या होता है कि हमको एक पर्टिकुलर डाटा आइटम जो है वो सर्च करना रहता है लिस्ट ऑफ नंबर्स में। So first today we start with searching, और सर्चिंग में भी हम लोग आज बात करेंगे किसकी, linear search की। Linear search. तो अब इसमें देखिए क्या होता है कि मान लीजिए let data be a collection of data elements in memory and suppose a specific item of information is given. मान लीजिए डाटा क्या है हमारे पास, डाटा एक कलेक्शन है डाटा एलिमेंट्स का, collection of data elements in memory, ठीक है। और suppose a specific item of information is given. अब मान लीजिए हमको कोई पर्टिकुलर इंफॉर्मेशन जो है आइटम, इसको हमें सर्च करना है किसमें, इसमें डाटा में, ठीक। और सर्च करके हमको इसकी जो लोकेशन है, यानी इसकी जो लोकेशन है LOC, location of item in data, इसको फाइंड आउट करना है। मतलब searching refers to the operation of finding the location LOC of item in data, या और printing some messages that item does not appear there. तो हमें क्या करना है, ये जो डाटा हमारे पास कलेक्शन ऑफ डाटा एलिमेंट्स है, इसमें हमें आइटम को सर्च करना है और या तो हमें उसकी लोकेशन दे देनी है, या तो अगर मान लीजिए सर्च में नहीं मिला तो हमको ये मैसेज देना है कि आइटम डज नॉट अपीयर। मतलब आप समझ लीजिए ये अगर हमने से सपोज कीजिए ये हमारा कोई भी लिस्ट बन, लिस्ट बना लीजिए डाटा आइटम्स का, ये हमने कहा ये है हमारे पास डाटा, ठीक, ये इसका index one two three four five, values कुछ भी दे दिए, मान लीजिए सेवनटीन है, सेवन है, ट्वेंटी फोर है, थ्री है, फाइव है। अब आइटम में मान लीजिए आइटम दिया है थ्री, हमें ये स-, इस लिस्ट में सर्च करके हमें ये इसकी लोकेशन कितनी हुई फोर, तो हमें एलओसी में फोर दे देना है, ठीक। अब अगर मान लीजिए हमने कहा आइटम में है नाइन, अब वो नाइन इसमें सर्च करिए, नाइन तो कहीं है नहीं, तो हमको ये मैसेज देना, दे देना है कि आइटम does not appear, ये काम करना है हमको, ठीक है। अब इसमें क्या करते हैं कि the search is said to be successful if item does appear in data and unsuccessful otherwise. तो अगर जैसे ये जो केस था पहला वाला, इसमें चूंकि हम जो आइटम ढूंढ रहे थे वो मिल गया तो ये कहलाता है सक्सेसफुल, ठीक। और ये जो है जिसमें नहीं मिला, दिस इज कॉल्ड अनसक्सेसफुल, ठीक है। अब इसमें क्या करते हैं कि देखिए फ्रिक्वेंटली क्या होता है, one may want to add the element item to data after unsuccessful search for item in data. तो जनरली क्या होता है कि जैसे किसी आइटम को हमने सर्च किया, वो लिस्ट में नहीं मिला, तो फिर हम उसको उसमें ऐड कर देते हैं। तो जब ये दोनों काम करना होता है तो फिर वो होता, वो कहलाता है search and, search and insertion algorithm. मतलब उस डे-, उस एलिमेंट को आप सर्च कीजिए और अगर वो नहीं है लिस्ट में तो इंसर्ट भी कर दीजिए, ठीक। और अगर केवल हमें सर्चिंग करनी है तो फिर वो केवल search algorithm कहलाता है, ठीक। अब इसमें आगे आने वाले टाइम उसमें टॉपिक्स में हम लोग ये डिस्कस करेंगे कि search algorithm कौन सी है और सर्च एंड इंसर्शन कौन सी है। अब उसके बाद बात आती है डिफरेंट तरह के सर्च, search algorithm की। तो there are many different searching algorithm. The algorithm that one chooses generally depends on the way the information in data is organized. तो देखिए सर्चिंग algorithm कई तरह की होती हैं। अब उसमें से हम कौन सी सर्चिंग algorithm चूज करेंगे ये डिपेंड करता है कि डाटा जो है किस तरह ऑर्गेनाइज्ड है या किस तरह मेमोरी में स्टोर किया गया है, ठीक है। अभी इसको आगे आने वाले लेक्चर्स में हम लोग डिस्कस करेंगे डिफरेंट तरह की सर्चिंग algorithm को। आज जो हम लोग बात कर रहे हैं, आज हम लोग बात कर रहे हैं linear search की, linear search, ठीक। अब linear search की जहां तक बात है तो देखिए इसमें क्या होता है कि the complexity of searching algorithm is measured in terms of the number F N of comparison required to find item in data where data contains n elements. ठीक है, अगर डेटा लिस्ट में जो है एन एलिमेंट्स है और उस और किसी भी आइटम को सर्च करने के लिए हमको जितने भी कंपैरिजन करने पड़ते हैं, ठीक है, the number of comparisons required to find item in data That represents its complexity. ठीक है, अब हम क्या डिस्कस करने जा रहे हैं, हम डिस्कस करने जा रहे हैं कि linear search is a linear time algorithm. और आगे आप देखेंगे जब नेक्स्ट लेक्चर में पढ़ाएँगे कि binary search जो है वो ज़्यादा, that is more efficient algorithm, proportional in time to log 2 के बेस पे एन। ठीक है, अब आप आ जाइए linear search में क्या होता है, फिर complexity हम लोग बाद में डिस्कस करते हैं। linear search में ये होता है कि suppose data is a linear array with n elements. हमने क्या किया, हमने कहा कि मान लीजिए डाटा जो है that is a linear array of n elements, ठीक, और कोई हमारे पास इंफॉर्मेशन नहीं है। अब इसमें क्या होगा कि the most intuitive way to search for a given item in data is to compare item with each element of data one by one. मतलब अब इसके अंदर हमारे पास और कोई इंफॉर्मेशन नहीं है, बस हमको ये मालूम है कि डाटा एक जो है हमारे पास linear array है और इसके अंदर जो है एन एलिमेंट्स स्टोर है, ऐसे करके ये 1 2 3 4 ऐसे करके एन एलिमेंट स्टोर है, बस इतना पता है। अब अगर हमको आइटम को सर्च करना है इसके अंदर तो हमें क्या करना होगा, हर एक एलिमेंट से पहले इससे कंपेयर करेंगे, देखेंगे इसके ये है कि नहीं, इक्वल है कि नहीं, नहीं होगा फिर इससे करेंगे, नहीं होगा फिर इससे करेंगे, हमारे पास और कोई चारा नहीं है। तो most intuitive way to search for a given item in data is to compare item with each element of data one by one. That is first we test data 1 is equal to item हम चेक करेंगे, ठीक, फिर मान लीजिए नहीं मिला तो फिर हम डाटा 2 को चेक करेंगे, फिर नहीं मिला तो and so on. So this method which traverses data sequentially to locate item is called linear search और सीक्वेंशियल सर्च। तो इस मेथड को linear search बोलते हैं या सीक्वेंशियल सर्च बोलते हैं, जिसमें हम वन बाय वन हर एक एलिमेंट से कंपेयर करते हैं उसको, आइटम को। अब क्या होता है कि to simplify the matter we first assign item to data n plus one the position following the last element of data, then the outcome LOC equal to n plus 1, where LOC denotes the location where item first occurs in data, signifies the search is un-, unsuccessful.
मतलब मान लीजिए एन एलिमेंट्स है और एलओसी हमारा क्या आ रहा है, एलओसी हमारा एन प्लस वन आ रहा है, इसका मतलब लिस्ट में वो डाटा है ही नहीं। जब लिस्ट में वो डाटा नहीं है तो वो क्या हो जाएगा, वो अनसक्सेसफुल हो जाएगा। तो सर्च, तो the purpose of this initial assignment is to avoid repeatedly testing whether और not we have reach the end of the array data. तो ये जो हम देते हैं LOC equal to N plus one, इसको जो इनिशियल असाइनमेंट हम करते हैं इसका पर्पस ये होता है कि ऐसा ना हो कि हम रिपीटेडली जो है खाली सर्च करते जाएं, ठीक है, और कभी हम डाटा के एंड तक या एरे के जो एरे जिसमें हम सर्च कर रहे हैं उसके एंड तक पहुंचे ही नहीं। तो this way the search must eventually succeed, ठीक है। अब इसका जो है algorithm कैसे लिखते हैं linear search का, ठीक है, उसको हम देखते हैं कि algorithm जो है इसका हम linear search का जो लिखेंगे, ठीक है, वो कैसे डेवलप किया जाएगा और उसको फिर हम एक न्यूमेरिकल एग्जाम्पल से लेके आपको समझाने की कोशिश करेंगे नेक्स्ट लेक्चर में। तो I hope कि आपको बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा linear search का। अब इसके लिए algorithm कैसे डेवलप करते हैं और उस algorithm से कैसे हम एग्जीक्यूट करते हैं उसको एक सॉल्ड एग्जाम्पल पे, वो हम लोग नेक्स्ट लेक्चर में डिस्कस करेंगे। तो I hope कि आपको वीडियो कंटेंट पसंद आया होगा। अगर वीडियो कंटेंट पसंद आया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर कीजिए, लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और नोटिफिकेशन बेल को ज़रूर ऑन कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो की इन्फॉर्मेशन आपको टाइम से मिल सके। Thank you.